नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ। मंदिर में दर्शन से पहले क्यों बजाते हैं घंटी, जानिए इसका कारण। दोस्तों, आपको हम आज बताने वाले हैं कि मंदिर में दर्शन से पहले क्यों बजाते हैं घंटी, जानिए इसका कारण। आप सभी ये काम करते हैं, हम भी करते हैं। जब भी आप मंदिर जाते हैं तो मंदिर में अंदर जाने से पहले ही, मंदिर में दर्शन से पहले क्यों हम लोग बजाते हैं घंटी, इसके बारे में आपको हम बताने वाले हैं। मंदिर में दर्शन से पहले क्यों बजाते हैं घंटी, जानिए इसका कारण। भारत के अलावा जापान के विभिन्न बौद्ध मंदिरों में भी घंटियाँ बजाने की परंपरा है। मंदिरों में घंटियाँ क्यों बजाई जाती है, इसके पीछे सिर्फ प्राचीन परंपरा ही नहीं बल्कि एक गूढ़ रहस्य भी है। विभिन्न देव मंदिरों में भगवान के दर्शन के समय श्रद्धालु वहां लटकी हुई घंटी बजाकर अपने इष्ट देव को प्रणाम करते हैं। प्राय मंदिर के प्रवेश द्वार के पास ऐसी घंटियां होती है। हिंदू धर्म में ये घंटियां अनेक सदियों से मंदिरों में विराजमान है। भारत के अलावा जापान के विभिन्न बौद्ध मंदिरों में भी घंटियां बजाने की परंपरा है। मंदिरों में घंटियां क्यों बजाई जाती है, इसके पीछे सिर्फ प्राचीन परंपरा ही नहीं बल्कि एक गूढ़ रहस्य भी है। इन घंटियों में से एक विशेष प्रकार की ध्वनि निकलती है। जब भी भक्त इसे बजाते हैं, इसकी आवाज़ पूरे वातावरण में गूंजती है। माना जाता है कि पूजा, आरती या दर्शन आदि के समय घंटी बजाने से इसकी ध्वनि तरंगें वातावरण को प्रभावित करती है और वह शांत, पवित्र और सुखद बनाता है। इससे सकारात्मक शक्तियों का प्रसार होता है तथा नकारात्मक ऊर्जा का निष्कासन होता है। घंटी की ध्वनि मन को शांति प्रदान करती है। घंटी बजाने से यह भी लाभ है कि उस स्थान से अपरिचित लोगों को मालूम हो जाता है कि यहाँ देव मंदिर है। पौराणिक मान्यता के अनुसार देव मंदिर में घंटी बजाकर भगवान को प्रणाम करने से उस मनुष्य के पाप नष्ट हो जाते हैं और मनोकामनाएं भी पूर्ण होती है। इस मान्यताओं के साथ ही एक और रहस्य घंटियों से जुड़ा है। घंटी बजाने से इससे ध्वनि निकलती है। यह धीरे धीरे वातावरण में लीन होती है और यह क्रमशः ओम की सूक्ष्म ध्वनि में तब्दील हो जाती है।
अध्यात्म के अनुसार सृष्टि के निर्माण से पहले ओम की ध्वनि थी और इसके विलय के बाद भी ओम का अस्तित्व रहेगा। ओम की सृष्टि सफलता और समापन का मूल है, इसीलिए मंदिरों में घंटी बजाई जाती है। दोस्तों, आपको मैं ये बताया कि मंदिरों में घंटी क्यों बजाई जाती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।